जब हम tracert करते हैं या traceroute करते हैं तो रिजल्ट आते हैं, और रिजल्ट जो आता है उसको हम कैसे इंटरप्रेट करेंगे, कहां पर क्या चीज होती है, ये कैसे समझेंगे। पहले आप समझ लीजिए कि जो ping है वो छोटा भाई है और जो tracert या traceroute, ध्यान रखिए tracert, tracert जो है वो विंडोज के लिए है, traceroute आपका लिनक्स और मैक के लिए है। तो जो tracert है ये इसका बड़ा भाई है, बस इतना समझ लीजिए। यानी कि tracert जो है वो ping ही करता है, लेकिन मल्टीपल टाइम्स करता है, मल्टीपल डेस्टिनेशन का इंफॉर्मेशन लेके आता है। तो जैसे ही हमने tracert A W W W dot A P K dot I O किया, तो सबसे पहले आप समझ लीजिए कि अब रिजल्ट आएगा हमारे पास। 30 हॉप्स का मतलब ये होता है कि ये मैक्सिमम ऐसे 1 2 3 ऐसे 30 बार जाएगा, अदरवाइज ये डिस्कार्ड हो जाएगा। तो ये पैकेट जो हम भेज रहे हैं मैक्सिमम 30 हॉप्स तक हम भेज रहे हैं। अब हमको ट्रेस करना है पूरा पाथ। तो सबसे पहले जो कॉलम समझिए क्या है, जो ये पहला कॉलम अगर आप देखें, ये फर्स्ट कॉलम जो आ रहा है ये आपको बताता है कितने हॉप्स गए, यानी कि यहां पर आपका सोर्स है, यहां डेस्टिनेशन है। ये आपका पहला राउटर मिला तो ये पहला हॉप हो गया, ये दूसरा मिला, ये दूसरा हॉप हो गया। तो यहां पर ये आप देखिए, ये जो जब हम इस वेबसाइट पे हमने पैकेट्स भेजे या फिर tracert किया तो यहाँ कुल मिला के 11 हॉप्स हैं, यानी कि बीच में आपके कम से कम इतने आपके जो भी आपके networking डिवाइसेस होंगे वो 11 होंगे वहां तक पहुंचने के लिए। इसके बाद आप देखिएगा कि ये दूसरा, तीसरा और सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये जो कॉलम है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीन कॉलम जो हैं वो आपको ये बता रहे हैं कि हमने तीन पैकेट्स भेजे। tracert में हमेशा हर एक डेस्टिनेशन के लिए तीन पैकेट भेजे जाते हैं। उस पैकेट का, तीन पैकेट का, हर एक पैकेट का जाने और आने का टाइम अलग अलग डेस्टिनेशन पे कितना है। 169 पहला पैकेट जो गया इस आईपी पे, दूसरा पैकेट जो तीसरा पैकेट, तो उन तीनों का इसने टाइम बता दिया। ये कॉलम ये काम करता है। आखिरी कॉलम पे अगर आप आएंगे तो ये आपको बताएगा कि ये जो डेस्टिनेशन पे आप गए इसका आईपी क्या है, ये आईपी बता दिया इसने। अगर डोमेन नेम होगा तो डोमेन नेम भी साथ में दिखा देगा, अगर अवेलेबल होगा तो। तो आप समझ गए, पहला हॉप हो गया, ये दूसरा, तीसरा, चौथा जो हो गया, ये आपको अब बताएगा कि टाइम, राउंड ट्रिप टाइम कितना, तीन पैकेट्स का जो आप नॉर्मली इसमें traceroute में भेजते हैं। आखिरी कॉलम आपको आईपी बताता है और आईपी अगर साथ में आपका डोमेन नेम हो तो वो भी बता देगा। ये कॉलम्स हो गए। उसके बाद हम बात करते हैं रोज की। अब रोज क्या कर रहे हैं इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। रोज में सबसे पहले जैसे हमने tracert लिखा और किसी वेबसाइट को हमने traceroute करने की कोशिश की, तो होता यह है कि जो पहला जो रो है वो आपको नॉर्मली बताता है, जैसे आप यहां से आप कर रहे हैं तो पहला जो रो होगा वो हमेशा आपका नेटवर्क होगा, यानी कि आप किसी, किसी ना किसी गेटवे के थ्रू बाहर निकलेंगे, मतलब पैकेट गेटवे के थ्रू बाहर निकलेगा, तो आपके नेटवर्क का टाइम है ये, आपके नेटवर्क का आईपी, आईपी पहला हमेशा यही होता है। ठीक है जी।
अब आप देखिएगा इसमें कितना टाइम कम टाइम लगा, टू वन और वन। इसका मतलब यह है कि आप अपने ही, ये आपका सिस्टम मान लीजिए ये पहला आपका नेटवर्क है, आपका सिस्टम यहाँ है, तो आप जब यहाँ से पहले नेटवर्क से बाहर निकले तो ये इसका आईपी है, ठीक है, रो वन, और वो टाइम बता दिया आपने, तीन पैकेट गए, तीन पैकेट आए, उसका टाइम बहुत कम आपने देख रहे हैं, बहुत ये बहुत नेचुरल भी है। अब दूसरी राउट पे अगर आप आ गए, दूसरा राउट जो होता है वो आपका आईएसपी होगा, क्योंकि जैसे आप नेटवर्क से बाहर निकले नॉर्मली आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का राउटर होगा वो, है ना, जहां से आप ये तीन पैकेट भेज रहे हैं, तो ये दूसरा नॉर्मली आपका ही आईएसपी होता है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। और हो सकता है आईएसपी आप अगर मान लीजिए एक्स जगह बैठे हैं और वाई जगह आपका बहुत दूर हो, तो इसलिए ये ज्यादा टाइम जो आप देख रहे हैं 169, 240, 197, तीन पैकेट्स के ये ज्यादा दिखा रहा है। अब जो आप देखिए यहां से तीसरे से लेकर नौ तक जो यहां आप यहां पर एग्जांपल में देख रहे हैं, ये कोई भी आपका राउटर हो सकता है, कोई लोकल नेटवर्क में राउटर हो सकता है, ग्लोबल नेटवर्क में हो सकता है। तो ये जो बाहर का नेट आई राउटर्स हैं उनके जितने भी बीच में आएंगे उन सब के हॉप्स ये नंबर दिए हैं, उनके आईपीज दिए हुए हैं, उनके राउंड ट्रिप टाइम दिया हुआ है जब हम तीन पैकेट्स भेजेंगे। ओके, अब जो दसवां है यानी कि आखिरी के पहले वाला, वो क्या होता है, वो ये बताता है कि अब आप यहां पहुंच चुके हैं, मतलब अब आप यहां पर ये इसके अंदर एक ऐसा सर्वर है या एक ऐसा राउटर है या जहां पर ये W W dot A P K dot I O यहां पर है, ठीक है जी। तो इस नेटवर्क का जो इस, जब इस नेटवर्क में एंटर करेंगे तो ये जहां पर आप ट्रेस आउट करना चाह रहे हैं जिस डेस्टिनेशन को, उसका नेटवर्क आईडी ये आपको बताता है। ये लास्ट बट वन जो है वो उसका है, उस, उस वाले नेटवर्क का ये आईपी एड्रेस है और ये एक दो तीन वहां का जाने का और वापस आने का टाइम है। ओके, तभी हम इसके अंदर ये वाली चीज को लोकेट करेंगे W W W dot A P K dot I O. ध्यान रखिएगा कि जब हम traceroute करते हैं दो चीज हमारे दिमाग में होनी चाहिए या होती है, एक तो लेटेंसी यानी कि पैकेट जाने और आने का टाइम कहां ज्यादा लग रहा है कहां कम लग रहा है, और आपका पैकेट लॉस कोई हो सकता है कि यहां पर आपको स्टार मिल जाए, हो सकता है कि ऐसी चीजें आए जहां पर आपको ना मिले ये, लेकिन आप हमेशा बेस्ट ऑफ थ्री लेते हैं इसलिए तीन पैकेट भेजे जाते हैं। और आप देख सकते हैं कि कहां पर ज्यादा टाइम लग रहा है, यहां ये जो सातवां लाइन है यहां पर बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है, लेकिन बहुत ज्यादा टाइम 473 में लग रहा है, ये 159, 156 चलेगा। तो यहां इस तरीके से हम डायग्नोज करते हैं कि कहां दिक्कत है एग्जैक्टली।